आपने टाइटल और थंबनेल को देखकर समझ लिया होगा कि मैं किस यूट्यूबर की बात कर रही हूँ। तो जी हाँ, मैं इनकी ही बात कर रही हूँ। इनकी कुछ मिस्टेक्स पूरी तरह से बहुत बड़ी इन्होंने गलती की है, क्योंकि हम सभी को पता है कि इंडिया के अंदर में पूरी तरह से लॉकडाउन हो चुका है इंडिया हमारा, और ये जो चीज़ है ये हर स्टेट के लिए हो चुका है। जब कंट्री ही लॉकडाउन है तो आप समझ सकते हैं स्थिति, आप सभी को भी पता ही होगा और आप लोगों को ये भी खासकर पता होगा कि हमें क्या-क्या करना है। हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जो गवर्नमेंट ने हमें बोला है, हमें दो चीज़ें बोला, एक घर में रहो और एक चीज़ सोशल डिस्टेंस बना के रखो। लेकिन कुछ यूट्यूबर्स हैं, खासकर बाकी यूट्यूबर की बात मैं नहीं कर रही हूँ, एक यूट्यूबर की मैं बात कर रही हूँ जो सोशल डिस्टेंस का मतलब नहीं समझ रही हैं, ठीक है। और घर में रहना ये क्या होता है, इसका भी मतलब वो नहीं समझ रही हैं। तो क्या होता है कि हम अपनी लाइफ में आ, आ, कोई मुझसे बड़ा हो या कोई मुझसे छोटा हो, तो जब भी उसे मिस्टेक होती है तो हमें उसे बताना चाहिए। अगर मुझसे भी कोई मिस्टेक्स होती है तो आप लोग भी बता सकते हैं और आपसे भी होती है तो मैं भी बता सकती हूँ। अगर मैंने उस चीज़ को देखा है तो उस यूट्यूबर के वीडियो को, ब्लॉग्स को मैं समटाइम्स देखा करती हूँ। तो कल मैंने उनके ब्लॉग को देखा तो ब्लॉग में वो पूरी तरह से दिखा रही है कि अच्छे से तैयार होकर साड़ी वगैरह पहनकर वो अपने मायके से रिटर्न आ रही थी क्योंकि उनके बच्चे की तबीयत खराब थी। तो आज का जो डेट है वो है 27 मार्च, कल था 26 मार्च। तो कल उन्होंने मान लो 25 मार्च का ब्लॉग डाला था, जब भी हमारा जो कंट्री है लॉकडाउन में चल रहा था पूरी तरह से। और जब सबने पूछा कि लॉकडाउन के टाइम में भी आप क्यों ट्रैवल कर रही हो, तो उनका एक ही रीज़न था कि हमने कहीं से लिखवा लिया था, उनके हस्बैंड ने परमिशन ले ली थी और जाने आने के लिए। तो आप ये बताइए, इस तरह तो हर कोई एक परमिशन, एक पर्चा लेके लिखवा ले और जाना आना कर दे। आप ये बताइए, क्या कोई इस तरह का परमिशन दे रहा है? उन्हें कहाँ से इस तरह की परमिशंस मिल रही है? इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए। अगर उन्होंने ट्रैवल किया है तो अपनी गलती मान लो कि ठीक है चलो मैंने ट्रैवल कर लिया, कुछ इमरजेंसी आ गई थी जिस कारण मैंने किया, अब मैं आगे ट्रैवल नहीं करूंगी क्योंकि हर जगह पे बंदी बनाई हुई है, बंदी चल रही है हर जगह पे। तो ये अब एक तो उन्होंने गलती की और दूसरा कि उसके बाद से भी झूठ पे झूठ, इतना झूठ बोलना। और आज यानी कि 27 मार्च का भी उनका ब्लॉग आया, जिस ब्लॉग में मैंने देखा कि वो ग्रॉसरी शॉपिंग करने गई हैं, तो उनके यहाँ सामान नहीं था तो वो गई है, तो चलो समझ में आ गई। और वहाँ जाने के बाद वहाँ ना तो वो सोशल डिस्टेंस को देख रही हैं, ना ही वो मास्क यूज़ कर रही हैं। देखिए मैं ये वीडियो मैंने क्यों बनाया, वीडियो बनाने का मेरा ये रीज़न था कि उनको लाखों लोग फॉलो करते हैं। तो अगर आपको लाखों लोग फॉलो करते हैं तो आपको अपने आप जिस एक्टिविटी को कर रहे हो वो चीज़ें दूसरे लोग भी ज़रूर करते हैं देखकर, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें सीखते हैं। चलो हंड्रेड परसेंट नहीं, दस बीस परसेंट सीखते हैं, इतने परसेंट तो लोग सीखते हैं। तो अगर इतने परसेंट लोग उनको देखकर बाहर ट्रैवल करेंगे तो इसका जिम्मेदार कौन होगा, आप बताइए। मुझे उल्टा सीधा कमेंट करने से पहले आप लोग ये चीज़ें खुद सोच सकते हैं कि ये किस तरह की गलतियां हैं। जो भी हमारे बॉलीवुड स्टार सब कोई है, सब घर में है और एक ही चीज़ मैसेज करना है, घर से बाहर नहीं निकलो, घर में ही रहो। तो एक सीधी सी बात है, घर में ही रहो, ये इनको बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है। कल ये वहां से ट्रैवल करके आई, आज ये ग्रोसरी शॉपिंग के लिए गई। और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि ये बातें वहां तक पहुंचे। अगर आप देख रहे हो तो आप उनको ज़रूर इन्फॉर्म करो या खुद के थ्रू बोलो कि बाहर नहीं निकले। अब तो कम से कम रुक जाए। अगर कुछ होता है उन लोगों को जो लोग उन्हें देखकर बाहर निकल रहे हैं, क्या वो उसकी जिम्मेदारी लेंगी? यहाँ तक गवर्नमेंट इतना समझा रहा है, वो अपनी लेवल पे हर मिडिल क्लास के लोगों के लिए कुछ ना कुछ कर रहा है, जो लोअर क्लास में बिलोंग करते हैं उनके लिए कर रहा है। दिल्ली हो, मुंबई हो, केरला, हर जगह गवर्नमेंट जो है वो अपना काम कर रहा है और एक ही रिक्वेस्ट कर रहा है, हाथ जोड़ के घर पे रहें। लेकिन इन्हें तो बिल्कुल समझ नहीं आ रही है। इन्हें तो अपने जो भी है ब्लॉग को दिखाना है कि हाँ मैं यहाँ जा रही हूँ, वहाँ जा रही हूँ। एक चीज़ मुझे बहुत अच्छे से याद आ रही है, आ, चलो ऐसा होता है कि अगर आपको बोला जाए कि आपको घर के बाहर नहीं जाना है तो कुछ लोगों का जो अंदर का कीड़ा होता है ना वो बाहर आने लगता है, नहीं मुझे बाहर जाना है बस। तो वही चीज इनके साथ हो रहा है। इनको मना किया गया, इनको क्या देश के हर एक नागरिक को मना किया गया है, आप खुद भी घर में रहो, पड़ोसियों को भी बोलो घर में रहे, या फिर जिनसे आप फोन पे बात करते हो उनको भी बोलो, एक मैसेज दो। अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं तो ब्लॉगिंग के थ्रू बोले कि आप घर में ही रहें और घर में ही रहकर अपना काम करें, और जो उनके पास जो भी चीज़ें उनसे काम चलाए। अगर बहुत इमरजेंसी है तो आप बाहर जा सकते हैं, लेकिन इन्हें बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है क्योंकि इनको बोला गया है कि घर में रहो तो नहीं रहा जाएगा, इनको बाहर ही जाना है। जब ये यूट्यूबर ग्रॉसरी लेने के लिए गई थी तो वहाँ भी मैंने देखा कि जो बहुत सारे लोग थे उन्होंने भी मास्क नहीं लगाया था, क्योंकि जब इन्होंने खुद ने नहीं लगाया तो ये किसी और को क्या कहेंगे कि मास्क लगाओ। तो ये चीज़ें हम मतलब कि देख रहे हैं खुलेआम कि कैसे ये कर रहे हैं, कैसे इन चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हैं कि आप घर के बाहर निकलो, इस तरह के मैसेजेस कर रहे हैं। मैं तो ये कहती हूँ कि इनको इस तरह के वीडियोस वापस से अपलोड नहीं करने चाहिए। अपने डेली रूटीन के अंदर बाहर जाने वाला जो भी है वो अपलोड नहीं करना चाहिए, इनको बाहर नहीं जाना चाहिए। और अगर बाहर गई जो भी सामान वगैरह खरीदा तो उसे धो के भी घर में नहीं रख रही है जैसे कि बाकी लोग रख रहे हैं। तो मुझे उल्टा सीधा कहने से पहले आप ये चीज़ जान लो कि गलती कोई कोई कितना भी बड़ा यूट्यूबर हो, बड़ा कोई भी बड़ा छोटा तो वैसे कुछ होता नहीं है, लेकिन इनके मन में ज़रूर होगा डेफिनेटली। तो अगर ऐसा भी कुछ है तो उनमें भी कोई मिस्टेक निकलती है तो हर कोई जो इनके सब्सक्राइबर होते हैं वो इन्हें कमेंट करके बताते हैं। हम लोगों का चैनल है तो हम मैं चैनल पे वीडियोस बना के इन्हें इन्फॉर्म कर रही हूँ कि इस तरह की गलतियाँ जो है वो दोबारा नहीं करें। और अगेन मैं इनसे एक चीज़ कहना चाहूँगी कि आप घर में रहें और जो सोशल डिस्टेंस जो वर्ड होता है ना, ये आ, कुछ दिनों पहले यानी कि दो तीन दिन पहले तक गवर्नमेंट की तरफ से एक मीटर का था और फिलहाल दो मीटर का डिस्टेंस चल रहा है। तो अगर आप कभी जाते भी हैं तो मास्क लगाएं, पूरी तरह से पैक होकर जाएं और सोशल डिस्टेंस को बिल्कुल डेफिनेटली आप फॉलो करें। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी कि आ, आ, हमारे घरों में भी ग्रॉसरी ख़त्म हो रही है, सबके यहाँ होती है। दो तीन दिन चार दिन पे तो सब्जियाँ वगैरह दूध तो दो दिन पे लाना ही पड़ता है। अगर आप एक दिन लाते हो फ्रिज में रख के अगले दिन काम चला दे रहे हो, लेकिन ज़रूरत तो पड़ती ही है। तो ऐसे केस में अगर आप जाती हैं तो सोशल डिस्टेंस को आप फॉलो करें और पूरी तरह से मास्क भी लगाएं। और वहाँ भी लोग अगर इस तरह घूम रहे हैं तो आप उन्हें भी एक मैसेज दे सकती हैं। इस वीडियो के थ्रू जस्ट मैंने एक मैसेज दिया है उनको कि आप घर में रहें, आप बाहर नहीं जाएं। अगर हाँ, ये मैसेज अगर उनको बुरा लगता है तो इसका भी जवाब देने के लिए मैं पूरी तरह से रेडी हूँ। चलिए मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड मिलते हैं अगले ब्लॉग के अंदर।